हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से GDC eTUTOR के मेडिसिन सीरीज में। आज की हमारी मेडिसिन होने वाली है Zerodol-SP. जी हाँ, Zerodol-SP काफ़ी प्रचलित मेडिसिन है और डॉक्टर्स के द्वारा काफ़ी प्रिस्क्राइब की जाती है। ये mainly muscle pain, joint pain, मसूड़ों के दर्द, दांत दर्द और जो सर्जरी के बाद जो inflammation होती है उसमें काफ़ी प्रिस्क्राइब की जाती है और इसका इफेक्ट भी काफ़ी देखने को मिलता है। ये doctor के द्वारा बहुत ज़्यादा लिखी जाती है और इसका जो इफेक्ट है बहुत ही अच्छा होता है। तो Zerodol-SP के बारे में आज हम उसका पूरा कंटेंट क्या-क्या होता है, डोजेस क्या होती है, इन में जो जो कंटेंट है उसका फंक्शन कैसे होता है, साथ ही साथ साइड इफेक्ट, यूजेस के बारे में कंप्लीट हम यानी कि संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं। बने रहिएगा पूरे वीडियो में, जिससे कि आपको इस मेडिसिन के बारे में आपको जानकारी मिल सके। चलिए डियर स्टूडेंट, स्टार्ट करते हैं Zerodol-SP tablet के बारे में। सबसे पहले हम देखेंगे कि भैया disclaimer क्या है कि हमारा जो मेडिसिन को बताने का, मेडिसिन के बारे में जानकारी देने का जो पर्पस है, एक तरह से एक पढ़ाई के मात्र से होता है, एक तरह से जानकारी के मात्र से होता है। इस वीडियो को देख के खुद से मेडिसिन न लें, क्योंकि बिना डॉक्टरी सलाह के मेडिसिन लेना जानलेवा हो सकता है। चलिए डियर स्टूडेंट, स्टार्ट कर देते हैं। Zerodol-SP जो होता है उसमें कंपोजिशन या कंटेंट क्या होगा। जब आप पत्ता देखोगे तो उसमें तीन मेडिकेशन, तीन एपीआई होंगी। एसिक्लोफिनेक जो कि 100 mg के अमाउंट में आती है, पैरासीटामोल जो कि 325 mg के अमाउंट में आती है, सीरेटियोपेप्टिडेज, जी हाँ एक एंजाइम होता है जो कि 15 mg के अमाउंट में आती है और इसका प्राइस 118 के करीब होता है। 10 स्ट्रिप यानी कि 10 टैबलेट होती है एक स्ट्रिप में। यहाँ पे कुछ इसका ऐसा पत्ता दिखेगा। Zerodol-SP पहले क्या होता था, जीरोडॉल नाम से आती थी जिसमें सिर्फ एसिक्लोफेनेक होता था। एसपी क्यों बोला गया, सीरेटोपेप्टिडेज और जो पैरासीटामॉल कंटेंट डाला गया, इसीलिए इसका नाम Zerodol-SP पड़ा है। अब देखेंगे हम कि ये जो तीनों कंटेंट हैं इनका क्या फंक्शन है, क्या एक्ट है, किस कैटेगरी की ड्रग है। तो मेनली जो हमारा एसिक्लोफिनेक है वो एनएसएड के कैटेगरी की ड्रग है, साथ ही साथ पैरासीटामॉल भी एनएसएड कैटेगरी की ड्रग है जो कि non steroidal anti inflammatory drug होती है। एसिक्लोफिनेक का मेनली जो वर्क होता है सूजन में inflammation को दूर करने में होता है, जबकि जो पैरासीटामॉल होती है एंटीपायरेटिक या फीवर रिड्यूसर की तरह एक्ट करता है। इसमें जो सीरेटोपेप्टिडेज है, सीरेटोपेप्टिडेज का वर्क क्या करता है कि एक एंजाइम होता है जो कि कैसे वर्क करता है, breaking down abnormal protein at site of inflammation. जहां पे सर्जरी के बाद, चोट के बाद inflammation होती है, वहां पे जो एबनॉर्मल प्रोटीन को ब्रेक करती है, ये सीरेटोपेप्टिडेज का काम होता है। यानी कि जब हमारा सर्जरी हो गई, चोट लग गई, सूजन आ गई, दांत दर्द, मसूड़ों में सूजन, किसी भी प्रकार का सूजन भी होगा तो Zerodol-SP को प्रिस्क्राइब किया जाता है। चलिए डियर स्टूडेंट, उसके बाद हम देख लेते हैं कि Zerodol-SP का यूजेज कहाँ कहाँ मेनली ज़्यादातर इसको प्रिस्क्राइब किया जाता है। Muscle pain में, मसल रिलेटेड जो भी मस्कुलोस्केलेटल पेन होगा उसमें Zerodol-SP को दिया जाता है। साथ ही साथ Joint pain, osteoarthritis वाले कंडीशन में इस मेडिसिन को मेनली प्रिस्क्राइब किया जाता है। साथ ही साथ हेडेक हो गया, माइल्ड माइग्रेन की कंडीशन में, पोस्ट सर्जिकल पेन और inflammation, जी हाँ, सर्जरी के बाद, चोट के बाद जो inflammation, जो पेन होता है उसको रिड्यूस करने में Zerodol-SP मेनली यूज की जाती है। साथ ही साथ टूथ और गम्स के पेन में मेनली इस मेडिसिन को प्रिस्क्राइब किया जाता है। फिर हम बात करेंगे Zerodol-SP के डोजेस के बारे में। जी हाँ, जो डोज कितनी ले सकते हैं या कितनी प्रिस्क्राइब की जाती है। मेनली जो डोज होती है वो doctor आपकी कंडीशन को देख के प्रिस्क्राइब करता है और इसे फूड के साथ ही लेना चाहिए ताकि कुछ स्टोमक में अपसेट या पेन न उत्पन्न हो। साथ ही साथ एडल्ट के लिए मेनली इसकी जो डोज होनी चाहिए, एक टैबलेट मॉर्निंग में और एक टैबलेट इवनिंग में डिस्क्राइब की जाती है। इसको पूरी तरीके से सॉलो किया जाता है, चबाया नहीं जाता है। साथ ही साथ हम बात करेंगे Zerodol-SP का क्या प्रिकॉशन और किसको नहीं लेनी चाहिए, किसको सावधानियां बरतनी चाहिए। जी हाँ, बात करें जो प्रेग्नेंट लेडीज होती हैं, ब्रेस्ट फीडिंग मदर्स होती हैं, सीवर लीवर डिजीज और किडनी डिजीज वाले जो पेशेंट हैं, साथ ही साथ जो अल्कोहल ज़्यादा कंज्यूम करते हैं, उनके केस में ये Zerodol-SP उनको नुकसान पहुंचा सकती है। और साथ ही साथ अपने doctor की सलाह से जितना आपको प्रिस्क्राइब करे, जो आपकी कंडीशन है उसको देख के ये प्रिस्क्राइब की जाती है। फिर हम बात करेंगे कि जो Zerodol-SP का साइड इफेक्ट क्या होता है। जी हाँ, साइड इफेक्ट अगर ज़्यादा मात्रा में ले तो क्या क्या हो सकता है कि Nausea वाली कंडीशन आ सकती है, vomiting की कंडीशन आ सकती है, स्टोमक में पेन हो सकता है, indigestion की कंडीशन आ सकती है, heartburn हो सकता है, लॉस ऑफ appetite यानी भूख की कमी होना, साथ ही साथ diarrhea की कंडीशन आ सकती है। सो डियर स्टूडेंट, ये था हमारा Zerodol-SP। Zerodol-SP बहुत ही मेन हमारी जो दवा होती है, हमारे पेन्स हैं, है ना, उसमें दी जाती है Zerodol-SP। तो ये जानकारी अच्छी लगी हो, इस मेडिसिन की जानकारी को जरूर शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों तक, और किस टैबलेट के बारे में जानकारी हम दें वो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए thank you so much, all the very best.